नमस्कार दोस्तों, welcome my youtube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में कार्यरत एक लाख अड़तालीस हज़ार शिक्षा मित्रों को लेकर। चूँकि शिक्षा मित्र देखा जाए वर्ष 2017 के बाद लगातार मानदेय वृद्धि व अन्य जो उनकी समस्याएँ हैं उनको लेकर मांग करते आ रहे हैं और इनके जो मुख्य संगठन हैं वो भी धरातल पर कार्य कर रहे हैं। धरना प्रदर्शन लगातार जारी है। उसी क्रम में 5 सितंबर 2024 को भी धरना प्रदर्शन लखनऊ के अंदर हुआ था, जहां समस्त उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों ने उसमें प्रतिभाग किया था। लेकिन वर्ष 2017 से देखा जाए आ, कुछ ही वर्षों को छोड़कर जब भी शिक्षा मित्रों का काम होने का समय आता है तभी कहीं से भी आचार संहिता कूद के आ जाती है। तो इस बार भी ऐसा ही हुआ है। 5 सितंबर 2024 के बाद मीटिंगों का दौर जारी हुआ और लास्ट में फाइनल 8 अक्टूबर 2024 के लिए भी माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप जी की अध्यक्षता में एक मीटिंग का आयोजन किया गया था, जिसमें तो शायद सभी शिक्षा मित्र, अनुदेशक, इसके बाद रसोइयाँ की जो समस्याएं हैं उनको लेकर इसमें जो है चर्चा हुई थी। तो और बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने सभी की मांगें जो है वो नोट की थी और कहा था जल्दी ही प्रस्ताव बन के आपको प्रेषित किया जाएगा, इसका जो है जीओ शासन आदेश जारी किया जाएगा। इसके बाद यहाँ हम आपको बताते चलें, विधान परिषद सदस्य श्री चंद्र शर्मा जी अन्य जो विधायक हैं लास्ट टाइम माननीय मुख्यमंत्री जी से मिले थे और उसमें जो उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के पदाधिकारी हैं माननीय शिव कुमार शुक्ला जी प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश महामंत्री शिव कुमार सुशील यादव जी, तो इन्होंने भी मुख्यमंत्री के समक्ष अपनी बात रखी। तो उन्होंने साफ कहा कि आपका जो कार्य है वो प्रक्रिया के अधीन है और मेरे ही निर्देशन में 8 अक्टूबर 2024 के लिए बैठक का आयोजन हुआ था और जल्दी ही आपके लिए जो आपकी मांगें हैं वो पूरी की जाएंगी। इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, चूँकि अब आचार संहिता लग चुकी है, अब आपका कार्य जो है आचार संहिता बाद ही हो पाएगा। तब तक आप अपना जो कार्य है पठन पाठन का विद्यालय में सही से करिए। अब आगे और भी हम चर्चा करेंगे शिक्षा मित्रों को लेकर। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करें और छोटी सी रिक्वेस्ट और है, यदि आप हमारे youtube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे youtube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। एक वीडियो में हमने बताया था कि शिक्षा मित्र सरकार पर बोझ है, तो बहुत सारे साथियों ने कमेंट्स किए आप शब्दों में। चूँकि वर्ष 2017 में इनका जो है समायोजन रद्द हुआ था, तो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि इनके पदों के सापेक्ष दो बार भर्ती निकाली और उन्हें वेटेज के साथ मौका दीजिए शिक्षा मित्रों के लिए जो शिक्षक बनने की योग्यता रखता है। अब लेकिन अब आपको बता दें कि लोग अखिलेश सरकार को कोसने लगे कि उन्होंने गलत तरीके से इनका जो है समायोजन किया था और इसलिए इनको ये दिन देखना पड़ा। जब समायोजन रद्द हुआ तो अब सरकार के जो अधिकारी हैं, उस समय जो मौजूदा सरकार थी उनके अधिकारियों ने नया खेल खेला। ठीक है, एक क्या किया तो शिक्षा मित्र की आयु बहुत हो चुकी है, जो है इसके बाद जो है सुपर टेट लगाकर एक नई परीक्षा लगाकर, जबकि इससे पहले कि जो शिक्षक विद्यालय में शिक्षण कार्य कर रहे हैं क्या वो योग्य नहीं है, क्या वो शिक्षण कार्य नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जैसे ही शिक्षा मित्रों की बारी आई तो एक नया परीक्षा लगाई, यानी सुपर टेट लगा दी। ठीक है, कि सुपर टेट लगाने के बाद क्या हुआ कि एक खेल और खेला गया। चलो परीक्षा लगाने के बाद कोई बात नहीं है, फिर खेला जो है पास के मार्क का। ठीक है, तो पहले क्या हुआ, जब पहले भर्ती हुई अड़सठ हज़ार पाँच सौ, उसमें क्या हुआ, पहले 40 और 45 परसेंट का आदेश लागू किया गया, लेकिन जैसे ही कुछ अभ्यर्थी माननीय मुख्यमंत्री जी के पास पहुंचे तो उन्होंने 30-33 के लिए कह दिया, तो उस परीक्षा में 30-33 जो है पासिंग मार्क रखी गई। लेकिन जो बच्चे कोर्ट चले गए, उन्होंने कहा कि खेल शुरू होने से पहले नियम बदल सकते हैं और खेल शुरू होने के बाद नियम नहीं बदले जा सकते। तो यहाँ पर कोर्ट ने भी यही कहा और उन्होंने भी 40-45 परसेंट का जो है पासिंग मार्क कट ऑफ लागू कर दिया। इससे बहुत सारे शिक्षा मित्र इसी परीक्षा में वंचित रह गए। ठीक है, इसी प्रकार अब क्या हुआ, दूसरा पार्ट आया उनहत्तर हज़ार का। तो इसमें तो क्या हुआ, इसमें तो बहुत बड़ा ही खेल खेला गया। एग्जाम के बाद पास के मार्क लगाया गया। ठीक है, एग्जाम होने के बाद कहा गया कि आप इतने नंबर लाइए तब पास माने जाओगे। तो इसमें भी शिक्षा मित्रों का घाटा हुआ। कुल मिलाकर कहा जाए तो साठ हज़ार शिक्षा मित्र ऐसे होंगे जो टेट पास हैं और उनमें से मात्र पंद्रह से सोलह हज़ार शिक्षा मित्र ही सेलेक्ट हो पाए। शेष जो टेट पास है वो सभी रह गए। इसके बाद भी अब जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती है वो कोर्ट के अधीन है। अब देखते हैं इसमें सुनवाई जो होगी वो ग्यारह नवंबर को साल लगी हुई है, क्या होगा। अब बात करते हैं शिक्षा मित्रों के मानदेय वृद्धि को लेकर। तो आ, बात चलती है, आचार संहिता कूद कर जाती है, हम बता चुके हैं आपको। फिर भी शिक्षा मित्रों को विश्वास है, ठीक है, और विश्वास करना भी होगा कि लेकिन इस बार जो मुख्यमंत्री जी ने कहा है उस पर विश्वास करना पड़ेगा। और इसके अलावा श्री चंद्र शर्मा जी ने मुलाकात कई बार कर चुके हैं शिक्षा मित्रों को लेकर, अन्य दर्शकों को लेकर। और इसके अलावा जो शिक्षक shiksha mitra एक संगठन है, उसके प्रदेश अध्यक्ष हैं अभय कुमार जी। इन्होंने भी मुलाकात की थी 8 अक्टूबर 2024 को माननीय मुख्यमंत्री जी से। तो मुख्यमंत्री जी ने जरूर कहा था कि आपकी जो मानदेय वृद्धि है, आपकी समस्याएं हैं, उनको हल किया जाएगा। तो ये नहीं है कि शिक्षा मित्रों का जो मानदेय है वो नहीं बढ़ेगा, इसमें टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है। माननीय विधायक जी ने भी कहा है कि इसमें टेक्निकल प्रॉब्लम ये है कि जब इनका समायोजन हुआ था और एक लाख बहत्तर हज़ार सीटें, इसके अलावा जो भी इनका चयन हुआ, जो भी समायोजन में आए, उसके बाद दो पार्टों में इनकी जो है भर्ती निकाली गई शासन के द्वारा और कोर्ट के द्वारा कहा गया। तो इनके जो पद थे वो तो एक हिसाब से भर चुके हैं, ठीक है, दोबारा में भर्ती हुई, कुछ शेष पद खाली रह गए हैं जो नहीं भरे गए, लेकिन अधिकतर जो है पद भर चुके हैं। और इसी के अनुसार जो नया शिक्षा आयोग गठन हुआ है उसमें भर्ती के लिए अधिसूचना मांगी थी बेसिक शिक्षा विभाग से, तो उन्होंने मना कर दिया कि जो हमारे विद्यालयों में छात्र और शिक्षक अनुपात देखा जाए तो बाईस अनुपात एक का अभी रेशियो है, अर्थात शिक्षा मित्रों को मिला दें तो बाईस छात्रों पर एक अध्यापक फिट बैठता है, वहीं शिक्षा मित्र को अलग कर दें तो 35 छात्रों पर एक अध्यापक फिट बैठता है। अब यहाँ पर जो नई भर्ती है वो निकलने के चांस सुपर हैं और जो अभ्यर्थी बार बार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उनसे भी सरकार यही रेशियो दे रही है कि अभी भर्ती नहीं हो पाएगी, जगह नहीं है, वैकेंसी नहीं है। तो इसको लेकर भी एक असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि इनकी जगह पे जो सीटें हैं वो भर चुकी हैं, अब उनको मानदेय कहाँ से दिया जाए, तो ये भी विषय है, इसलिए इस पर भी एक मंथन होगा शासन स्तर पर। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि आपका प्रस्ताव बनकर आया है और जो प्रस्ताव आया है वो उसके साथ में माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री और जो अधिकारीगण हैं सभी के साथ मीटिंग करूंगा। मनन चिंतन करने के बाद ही आपकी जो मांगे हैं उन पर जो है निर्णय लिया जाएगा और आपका शासनादेश जारी किया जाएगा। तो मानदेय जरूर बढ़ेगा। आप यहाँ पर बहुत सारे शिक्षा मित्र अन्य प्रदेशों की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश है, राजस्थान है, लेकिन यहाँ कुछ पेच फंसा हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं ऐसे शिक्षा मित्र जो टेट और सी टेट पास हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक संगठन है शिक्षक shiksha mitra उत्थान समिति उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष हैं गुड्डू सिंह। इन्होंने जो रास्ता निकाला है वो तारीफ एक काबिल है। यदि इस रास्ते पर सभी टेट और सी टेट पास शिक्षा मित्र चलते हैं तो मंजिल मिल सकती है। चूँकि यहाँ देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में अभी सीटें खाली हैं सत्ताईस हज़ार करीब, और टेट पास भी शिक्षा मित्र यहाँ चालीस से पचास हज़ार हैं।
तो एक आंदोलन की तरह एक अनुनय विनय करने के बाद शासन से कह सकते हैं कि हम जो है आरटीआई के अनुसार जो शिक्षक बनने की योग्यता है वो पूर्ण रखते हैं और हमें उत्तराखंड मॉडल के अनुसार यहाँ पर समायोजित किया जाए, हमें शिक्षक का दर्जा दिया जाए। तो जो भी टेट पास shiksha mitra हैं उनसे अनुरोध है कि जो संगठन है शिक्षक shiksha mitra उत्थान समिति, इससे जुड़िए और अपना संघर्ष आगे बढ़ाइए जिससे कि आपको सफलता मिल सके। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में ये थी जानकारी। आने वाले वीडियो में और आपके लिए अपडेट देंगे। तब तक जो साथी हमारे वीडियो पर बात किया उनको बहुत बहुत धन्यवाद।